हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का pkeducationcore पर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट 2020 के लिए Geography की सीरीज चल रही है। जिन लोगों ने पुराने वीडियोस को नहीं देखा है उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसे वहां से देख सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण जो बात यह है, अगर आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करके जाएंगे एग्जाम में आपका Geography का पार्ट नहीं छूटेगा। तो चलिए बिना देर के हुए हम शुरू करते हैं और पहले क्वेश्चन को देखते हैं। 493 नंबर क्वेश्चन है, इससे पहले भी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। मैंने बताया जिन लोगों ने नहीं देखा है उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से देख लें। अगला प्रश्न है, देखते हैं, डीजल रेल इंजन बनाए जाते हैं, तो ये बनाए जाते हैं मंडवाडीह में, और ये ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, मंडवाडीह में। अगला प्रश्न है 494, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। जहां पर भी मैं आई लिख दूं समझ जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो सर्वाधिक विविधता कहाँ पाई जाती है? शांत घाटी में। अब आपको ये बताना है कि शांत घाटी कहाँ पर पाई जाती है, कई बार एग्जाम में ये भी पूछा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस स्थान पर तीन अर्धचंद्राकार समुद्र तट मिलते हैं? तो ये कहाँ पर मिलते हैं? ये मिलते हैं बालेश्वर में। अगला प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक खनिज संपन्न शैल तंत्र कौन सा है? तो ये सब हम जानते हैं, ये कौन सा है? यह है ऑप्शन डी धारवाड़ तंत्र। धारवाड़ तंत्र सर्वाधिक खनिज संपन्न शैल तंत्र है। अगला प्रश्न देखते हैं, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, तो ये कहाँ पर स्थित है? यह है जम्मू एंड कश्मीर में। अगला प्रश्न है, भागीरथी नदी निकलती है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये निकलती है गौमुख से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत, कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन के लिए अत्यधिक प्रभावित है? जानते हैं हम सभी और कई बार एग्जाम में पूछा गया है, चंबल घाटी, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं, इस प्रश्न को हटा देते हैं क्योंकि ये करंट के हिसाब से है, उस समय की जनगणना के हिसाब से इसको हटा देते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में निम्न में से किस क्षेत्र में मृदा अपरदन की समस्या गंभीर है? देखिए क्वेश्चन नंबर 501 में बात करी जा रही है, मृदा सॉइल इरोजन की जो प्रॉब्लम है वो कहाँ कहाँ पर गंभीर है? मालवा के पठार में। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, 502, 502 प्रश्न कह रहा है, अलंकेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? अंकलेश्वर मंदिर जो बताया जा रहा है वो कहाँ पर अवस्थित है, वो है और किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है, कहाँ पर अवस्थित है ये आप बताएंगे, और किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है, यह है पेट्रोल के भंडार के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं, देखिए मैं चारों ऑप्शन नहीं पढ़ूंगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं सिर्फ जो सही आंसर है उसी को बताऊंगी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नांकित नगरों में से कौन कर्क रेखा के निकटतम दूरी पर स्थित है? तो कौन निकटतम दूरी पर स्थित है? उज्जैन। अगला प्रश्न है, विंध्य शैलों में जिसके बृहद भंडार पाए जाते हैं वह हैं।
वह क्या है? चूना पत्थर, बेसाल्ट, लिग्नाइट, लौह अयस्क। तो क्या है? वह है चूना पत्थर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? बात करी जा रही है सही नहीं है, तो कौन सा कथन सही नहीं है? ये जनगणना के हिसाब से है, वैसे क्वेश्चन इसको आप देख लीजिएगा। बिहार भारत का सबसे सघन राज्य है, तो इस 2011 की जनगणना के हिसाब से ये बात सही है, लेकिन उससे पहले ये इसके हिसाब से ये क्वेश्चन सही नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं 506 क्या कह रहा है यहाँ पर? ये कह रहे हैं राष्ट्रीय दूर संवेदन अभिकरण के अनुसार निम्न में से किस राज्य में कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत वनाच्छादित है? तो यह किसका है? यह है अरुणाचल प्रदेश का। ये आंसर सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, भिलाई स्टील प्लांट स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है? यह है छत्तीसगढ़ में। कई बार मिलान में ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न कह रहे हैं निम्नांकित निम्नलिखित उद्योगों में से भारत में सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है? इसके बारे में बात करी जा रही है। सूती वस्त्र उद्योग जो है वो सबसे प्राचीन है, ये हम अच्छे से जानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वर्ण चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? तो किसके विकास से संबंध है इसका? राजमार्ग के। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? यहाँ पर बात करी जा रही है सही सुमेलित की, तो कौन सा सही सुमेलित है? पालनपुर गुजरात, ये सही सुमेलित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की एक चौथाई से अधिक नगरीय जनसंख्या जिन दो राज्यों में निवास करती है वे कौन-कौन से हैं? तो वे हैं महाराष्ट्र एवं उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला प्रदेश कौन सा है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पूछा गया है। बात करी जा रही है सर्वाधिक अनुसूचित जन जन अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला प्रदेश के बारे में पूछा जा रहा है। ऑप्शन डी उत्तर, उत्तर प्रदेश है और ये अभी भी है, तो इसका आंसर यहीं पर सही होगा। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान स्थित है, यह अवस्थित है नागपुर में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। अगला प्रश्न है, जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, pkeducationcore से आपको वहां पर ये सारे पीडीएफ मिल जाएंगे। भारत में प्रचुर मात्रा में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन है, तो क्या है? थोरियम है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धौलाधर श्रेणी की प्रमुख जनजाति है? देखिए जनजाति की बात करी जा रही है तो वो है गद्दी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? 516 में सुमेलित नहीं की बात कर रहे हैं, तो देखते हैं कौन सा सुमेलित नहीं है। इसमें अगर देखेंगे तो ये वह यहाँ पर बी ऑप्शन जो है हिंडाल्को पिपरी, ये सही सुमेलित यहाँ पर नहीं है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, बाण सागर बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ था? देखिए बात करी जा रही है बाण सागर बांध की, तो यह हुआ था सोन नदी पर। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव वन एट, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो कौन सा कथन इसमें असत्य है? इसमें ये कथन ऑप्शन सी, भारत के पश्चिमी समुद्र तट का निर्माण नदियों के जमाव क्रिया द्वारा हुआ है, ये बात यहाँ पर सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नदियां हिमाचल प्रदेश से गुजरती हैं? देखिए बात करी जा रही है हिमाचल प्रदेश से गुजरती हैं, तो कौन सी नदियां हैं पता है आपको? ब्यास है, चिनाब है, रावी है, सतलज एवं यमुना है। ये सारी की सारी हिमाचल प्रदेश से गुजरती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का वह अभ्यारण्य जिसमें हाथियों की सबसे अधिक संख्या पाई जाती है, तो ऐसा कौन सा अभ्यारण्य है? वह है काजीरंगा। ये आप बताएंगे कि काजीरंगा कहाँ पर है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित इस्पात संयंत्रों में से कौन हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड के प्रबंधन में नहीं है? तो कौन नहीं है? वह है जमशेदपुर। जमशेदपुर इसमें लिमिटेड इसमें प्रबंधन में नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत ने नई सहस्त्राब्दी के सूर्योदय की पहली किरण निम्नलिखित में से किस देशांतर पर देखी थी? तो यह किस देशांतर पर देखी थी? 92 डिग्री और 38 पूर्व पर देखी थी। तो अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, कौन सी नदी बंगाल का दुख कहलाती है? जैसे बिहार का शोक कौन सी नदी कहलाती है आप बताइएगा। इसमें कह रहे हैं बंगाल का दुख कौन सी नदी कहलाती है? यह कहलाती है दामोदर। और जो बिहार का शोक कहलाती है वो कहलाती है कोसी नदी। बेमबाद झील कहाँ है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो बेमबाद झील है केरल में। अगला प्रश्न है, यदि भारतीय मानक समय यामोत्तर पर मध्याह्न है तो 120 पूर्वी देशांतर पर स्थानीय समय क्या होगा? तो वो होगा चौदह बज के तीस मिनट। अगला प्रश्न है, भारत में अप्लावी वन कहाँ पाए जाते हैं? तो अप्लावी वन की बात करी जा रही है, कहाँ पर पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं सुंदरवन में। कहाँ पर पाए जाते हैं? ये सुंदरवन में पाए जाते हैं। ऑप्शन सी यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, करेरा अभ्यारण्य है, करेरा अभ्यारण्य कहाँ पर है? यह है मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो कौन सा राज्य सबसे छोटा है जो ऑप्शन में दिए गए हैं उसमें उड़ीसा है। अगला प्रश्न है, भारत के हिमनदों के पिघलने की गति क्या है, उसके बारे में बात करी जा रही है, तो सबसे अधिक है, ये ऑप्शन यहाँ पर भी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय वन्य जीव संस्थान wild life institute of India स्थित है, कहाँ पर अवस्थित है? ये है देहरादून में। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया है। अगला प्रश्न है, देखते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न है five three one five three one में निम्न में से कौन सी नदी का स्रोत हिमनदों में नहीं है? किसमें नहीं है? हिमनदों में स्रोत उसका नहीं है। तो ऑप्शन यहाँ पर क्या सही हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी, कोसी। अगला प्रश्न है, वह अक्षांश जो सिक्किम से गुजरता है निम्न में से किससे भी गुजरता है? जो सिक्किम से गुजरता है वो रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, दो तीन बार, इसको जरूर ध्यान से देख लीजिएगा। तो ये क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो सिक्किम से गुजरता है वो राजस्थान से भी गुजरता है। अगला प्रश्न है, मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? यह है अलकनंदा से। अगला प्रश्न है, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा क्या है? तो सामान्य दिशा इसकी क्या है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या का घनत्व संबंधित है, किससे संबंधित है? यह है औद्योगिक क्षेत्र से। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देखिए बात कर रहे हैं कि सही सुमेलित नहीं है, तो सही सुमेलित नहीं है, नीली क्रांति अनाज उत्पादन से संबंधित नहीं है। आप बताएंगे नीली क्रांति किससे संबंधित है। बाकी ये तीनों भी आप याद कर लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में मिलान में कई बार पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? तो कौन सी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती? हम सभी जानते हैं ताप्ती। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के अधिकांश वन्य जीव किन संरक्षित हाँ, किन संरक्षित क्षेत्रों से घिरे हुए हैं? तो किन से घिरे हुए हैं? ये घिरे हुए हैं घने जंगलों से। अगला प्रश्न देखते हैं, भोजपत्र ब्रिज ट्री मिलता है, ये कहाँ पर मिलता है? बताएंगे ये कहाँ पर मिलता है? ये मिलता है विंध्याचल पर्वतमालाओं में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एमपी के लिए। अगला प्रश्न है, उस नदी का नाम बताइए जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है। कहाँ से? जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है, तो उस नदी का नाम है मंदाकिनी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी नदी पश्चिम की ओर बहती है? देखिए गंगा, नर्मदा, गोदावरी और यमुना की बात करी जा रही है, तो पश्चिम की ओर कौन सी नदी बहती है जानते हैं? नर्मदा नदी है। अगला प्रश्न है, एन रान शक्ति परियोजना का स्थल कहाँ पर है? तो एन रान परियोजना जो स्थल है वो कहाँ पर है? वह है आपका देखा जाएगा ऑप्शन डी, डोभा डाभोल में। कहाँ पर है? डाभोल में। अगला प्रश्न है, द्वितीय हरित क्रांति के लिए निम्न में से किन राज्यों को चुना गया था? तो कौन कौन से वो राज्य थे जो द्वितीय हरित क्रांति के लिए चुने गए थे? उत्तर पूर्वी उत, उत, पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार, झारखंड व छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, ये सभी के सभी चुने गए थे। ऑप्शन डी यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भूगर्भीय दृष्टि से गंगा की घाटी और महानदी का छत्तीसगढ़ का मैदान किस तरह भिन्न है? तो ये 44 क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, किस तरह से ये भिन्न है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। गंगा घाटी हिमालय से नदियों में प्रवाहित हुई मिट्टी के जमने से बनी है, जबकि छत्तीसगढ़ का मैदान चट्टानों के घिसने से बना है।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, देखते हैं फाइव फोर फाइव, उस देव स्थान का नाम बताइए जिसमें मुख्य देवता अन्य तीन से भिन्न है। तो अन्य तीन से भिन्न है, इसमें है वो जगन्नाथ मंदिर के बारे में बात की जा रही है। अगला प्रश्न है, बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है, कई बार पूछा गया है एग्जाम में, तो किस नाम से पुकारा जाता है? पद्मा नाम से, सभी जानते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का सुदूर दक्षिणी बिंदु कौन सा है या दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो बताएंगे कौन सा है, इंदिरा पॉइंट। अगला प्रश्न है, लातूर किस प्रांत में है? बहुत इजी सा है, लातूर किस प्रांत में है आपको पता है, ये महाराष्ट्र में है। भारतीय मानक समय की देशांतर रेखा बयासी डिग्री तीस पर, पर किस नगर से होकर गुजरती है? तो किस नगर से होकर ये गुजरती है? यह गुजरती है इलाहाबाद में नैनी से, सभी जानते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पूछा गया है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? ध्यान से देखिए, अगर आपने मैप देखा है तो आप इसे बहुत आसानी से कर ले जाएंगे। मणिपुर की सीमा जो है वो बांग्लादेश से नहीं मिलती है। अगला प्रश्न देखेंगे, महाराष्ट्र में निम्नलिखित में से कौन सी एक फसल श्वेत स्वर्ण के नाम से जानी जाती है? तो वह जानी जाती है कपास की फसल को हम श्वेत स्वर्ण भी कहते हैं, सफ़ेद सोना के नाम से भी इसे जाना जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? तो किसका सुमेल नहीं है यहाँ पर? ये है बेम्बाद कर्नाटक। बेम्बाद झील जो है वो कर्नाटक में नहीं है, केरल में है। अगला प्रश्न है, मगर तथा घड़ियालों का संरक्षण कहाँ किया जा रहा है? तो यह कहाँ किया जा रहा है? चंबल व सोन नदी में किया जा रहा था। अगला प्रश्न है, देखेंगे, भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? तो सर्वाधिक अगर महत्वपूर्ण स्रोत की बात करेंगे तो ऑप्शन सी कोयला है। अगला है, कालपोंग जल विद्युत परियोजना अवस्थित है, यह कहाँ पर अवस्थित है? यह अवस्थित है अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में। कई बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं, अनुसूचित जनजातियों का प्रतिशत कुल जनसंख्या में उच्चतम है, तो कहाँ पर उच्चतम है? यह है उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न देख, ये सॉरी ये है पंजाब में। कहाँ पर है? बात करी जा रही है उच्चतम प्रतिशत की, वैसे तो उत्तर प्रदेश में है पर ये यहाँ पर गलत है, तो ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी सही होगा, पंजाब में है। अगला प्रश्न है, कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है वे हैं, तो वे कहाँ पर हैं? देखा जाए मध्य हिमालय तथा शिवालिक के बीच। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में स्त्री पुरुष अनुपात एक हज़ार से अधिक है? ये दो हज़ार एक की जनगणना के हिसाब से, इसको चाहें तो आप छोड़ सकते हैं, मैं इसका आंसर बता देती हूँ आपको, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, Indian Institute of Naturopathy and Yogic Science स्थित है, कहाँ पर स्थित है ये? ये है पुणे में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में, निम्नांकित राज्यों में से किस में साइबेरियन सारस के लिए आदर्श प्राकृतिक निवास है? तो यह कहाँ पर है? यह है असम में। ऑप्शन बी यहाँ से सही आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? 561 की बात कर रहे हैं, सुमेल नहीं है, तो हैदराबाद कृष्णा ये सुमेल में नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं 562, 562 क्या कह रहा है? भारत का अग्रगण्य पेट्रोलियम उत्पादक राज्य है, तो कौन सा है? हम जानते हैं कौन सा वो राज्य है, वह है ऑप्शन सी महाराष्ट्र। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 563, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं की बात करी जा रही है तो आंध्र प्रदेश मलनाड यहाँ पर सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, राणा प्रताप सागर परियोजना है, तो राणा प्रताप सागर परियोजना है उसके बारे में कुछ तथ्य दिए गए हैं। यह एक क्या है? एक पनबिजली संयंत्र है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी और राज्य सुमेलित नहीं है? तो बात करी जा रही है सुमेलित नहीं की, तो लोकटक मणिपुर में, सॉरी सुमेलित हैं, यहाँ पर बात करी जा रही है सुमेलित है, तो लोकटक झील जो है वो मणिपुर में अवस्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश हिमाचल का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो सर्वोच्च शिखर की अगर बात करेंगे तो नंदा देवी है। निम्नलिखित में से कौन गंगा मेकांग स्वर्ण भूमि सहयोग परियोजना का सदस्य नहीं है? तो यह नहीं है option B Bangladesh. Option B यहाँ से बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ऑप्शन बी यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत तथा पाकिस्तान के बीच सीमा निर्धारित की गई है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, अगेन बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट किया जा चुका है, रेड क्लिफ रेखा द्वारा। अगला प्रश्न है, लेटेराइट मिट्टियां, मिट्टियों का प्रधान क्षेत्र कौन सा है? तो कौन सा है? मालाबार तटीय प्रदेश। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें ताकि और लोग भी इसे देख सकें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं आप हमेशा हमसे जुड़े रहें। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, बाय बाय।